आपके साथ चर्चा करते हैं आप देखते हैं कि किस तरीके से मंडे और आगे के दिनों में उसका प्रभाव पढ़ता है तो आज के दिन हम आप से जो है important global factors और इसके अलावा ऐसे factors जो कि directly कल और परसों की trading को प्रभाविट करते हैं सारे important factors with analysis आपके सामने रखने वाले हैं इसके अलावा सेवी का short selling को लेके जो circular निकल के आया है उसको detail में काफी simple सब्दों में आज के वीडियो में हम आपको समझाने वाले हैं sectorial perspective रहेगा साथी साथ ये भी बताने वाले हैं कि पिछले week में foreign institutional investor और domestic institutional investors का किस तरीके से buying selling का data रहा है और market को वो कैसे प्रभावित कर सकता है इसके लिए अमेरिका के अंदर चाइना के अंदर भारत के अंदर कौन-कौन से important factors हैं जो आपको पता होना चाहिए और अगले week में आपको जो है चाहे trading हो चाहे investing हो उसमें मदद कर सकते हैं यह सारी चाचा वीडियो में आगे करने वाले इसके अलावा जब भी आप स्विन टेडिंग की बात करें या शॉर्ट टम पोजिशनल टेडिंग की बात करें वहाँ पे जिस तरीके से sector rotation और sectorial analysis करना important होता है तो power of market की team इस Sunday special वीडियो में आपको अलग-अलग sector के अगले week में perspective भी बताती है यह भी बताती है आपको कि कौन से sector अगले week में मजबूत रह सकते हैं और कौन से sector week रह सकते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी का detail analysis वीडियो में रहेगा साथी साथ कल के लिए कौन से से important support और assistance हैं जो आपको पता होना चाहिए तो overall चाहिए stocks की बात हो या निफ्टी बैंक निफ्टी analysis की बात हो सारे important factors का analysis करके power of market की team लगातार आपके सामने important videos रखती है अगर आपको power of market team का काम पसंदा रहा हो तो ना उसे किबल YouTube चैनल पे subscribe करिए अपितू, टेलिग्राम की मार्दियम से भी बहुत सारे हम pre market में, post market में और live market में लगातार important जो भी stock specific अगर कोई news data, economical data आता है उसका update देते हैं, उसका analysis आपको समझाते हैं, तो इसी कड़ी में आपको सोसल मीडिया के अलगल अलगल platform पे power of market की team को prescribe करना है और साती सात में इसके अलाबा हमारी जो website है www.powerofmarket.com वहाँ पे भी बहुत कुछ आपको सीखने समझने के लिए है इस website में का आपको option trading से समझने कोर्स भी मिल जाएगा login करके आप उसमें जरूर रजिस्टर हो जीए, login करके आप उसमें जीमेल के मार्दियम से या अपना नया account भी create कर सकते हैं उसका कोई भी चार्ज नहीं है, website में बने रखिए, आगे चलके उसमें ब्लॉग्स में कई stock specific index, specific चाहे domestic front की बात हो यह global front की बात हो कई important analysis, update और news data लगातार आपको मिलेगा, तो power of market की team के साथ इसी तरह बनी है, हमें एक friend की तरह financial market में आपको कुसिस कर रहे हैं कि सही आपको जो है analysis रख सकें, सही तरीके से आपको update रख सकें, तो power of market को subscribe करें और हमारी वीडियो उसको जारा स्याद अपने whatsapp group में, instagram, facebook group में like, share, comments करें चलिए अब सीरे आज की वीडियो के सुरूबात करते हैं, और सबसे पहला important factor जो की सेवी का short selling को लेके एक market के अंदर circular आया और उसको लेके कई तरीके के investors जो हैं, traders हैं, उनके मन में confusion मना हुआ है, तो इस वीडियो के बाद आपका वो confusion दूर हो जाएगा, सबसे पहला important point य कि जो F&O के अंदर जो stocks होते हैं, जो future option में जिन में trading होती है, उनके ऊपर किसी भी तरीके का circular का कोई impact आने वाला नहीं है, अब दूसरी बात यह आती है कि जो ऐसे stocks होते हैं, जो कि F&O में नहीं रहते हैं, अथार जो non F&O stocks हैं, उसमें सबसे पहला point आपको यह पता होना जहें कि जो institutional investors होते हैं, वो भी उसमें selling करते हैं, और कई बार आप में देखा है, खास कर कई recent में आपने देखा होगा कि कई ऐसे जो non F&O counter हैं, उनमें 20-20% के कई बार lower circuit लगते हैं, बहुत जादा उसके अंदर volatility रहती है, इसलिए उसमें सुधार हो, upfront आपको पता हो, तो दूसरा important point है कि जो retail traders हैं, जो कि short selling करते हैं non F&O stocks में, आपको भी EOD के माध्यम से end of the day में disclosures देना पड़ेंगे, अब होता क्या है, कि कई बार आपने देखा है कि कई retail traders ऐसे रहते हैं, जिनके पास में किसी stocks की delivery नहीं होती है, और वो कई बार stocks को naked selling कर देते हैं, और फिर position को सकरफ नहीं कर पातें intraday में, तो इसके लिए एक mechanism होता है, security, landing and borrowing obligations, SLBO का जो mechanism होता है, इसमें होता क्या है, कि मान लीजे आपने किसी non F&O stock में short sell करती है, और आपके पास वो delivery में नहीं है देने के लिए, तो फिर आप SLBO के मात्यम से उसको जो है borrow कर सकते हैं, और जब आप ये borrow करते हैं, तो उसके लिए आपको जो है borrow की cost देना पड़ता है, जो आपको lend करता है, उसको वो कहीं ने कहीं एक rental income की रूप में benefit होता है, तो ये mechanism होता है, तो ये mechanism होता है, तो ये mechanism नहीं होगा, और अगर आपने short sell कर दिया, कई बार बड़े-बड़े institutional investors भी short sell कर रहता है, और अगर SLBO के मार्दयम से settlement नहीं हो पाता और आप delivery mark नहीं कर पाते, तो फिर इसमें auction के अंदर बहुत heavy penalty कई बार 15 से 20 परसेंट तक की भी penalty रहती है, तो ये पूरा overall ये जो circular इसका impact जो है Monday और Tuesday को market पूपर पढ़ सकता है, जो non F&O stock से उनके अंदर volatility और liquidity में आ अगर आप retail traders हैं, तो आपको ये information होना चाहिए, जो हमने अभी आप से चर्चे की, और अगर आप institutional traders हैं, तो आपके लिए ये काफी important जो है circular है, इससाब से आगे disclosure रहेंगे, तो काफी important होगा, क्योंकि कई वार देखा गया है, इसमें जो है courts की भी कई तरीके की rolling है, कि कई price manipulation होता है, खासकर non-fnb stocks में, कई वार cartel बना के लोग जो इस तरीके से price manipulation करते हैं, तो आशा करते हैं, कि आने वाले दिनों में, ये जो non-fnb stocks हैं, इनके अंदर भी price stable होगी, और retail traders के लिए इससे काफी फायदे की बात है, अब दूसरा important point ये है, कि America के अंदर, China के अंद 30 समय निकल के आएगा, तो इसका direct impact आप देखेंगे Friday के दिन में पड़ेगा, अब America का inflation का number है, इस तरीके की forecasting बन रही है, हमने भी इसमें जो है अपना analysis का important platform के साथ में share किया है, तो 3.2% के असपास की forecasting बन रही है, लास्ट टाइम में America का inflation का number था, वो 3.1% था, इसका मतल भी है कि 10 basis points से अमेरिका के अंदर मेंगाई बढ़ सकती है, और अगर मेंगाई बढ़ती है, तो FOMC जो पिछली 2 meeting से वहाँ पे interest rate उसने नहीं बढ़ाया है, अमेरिका के अंदर जो इस समय इंटेस rate का सिनारियो है, वो multi-year highway है, तो अगर interest rate इसी तरीके से बढ़ता है, तो US dollar denominated trade balance के नमबर निकल के आना अर्थात, गुरुबार और सुकुरुबार का दिन काफी important है, जो आपको पता होना चाहिए, जब ये data निकल के आएगा, तो power of market की team इसका update और analysis आपके सामने रखेगी, तो आपको power of market की channel को subscribe करना है, साथी साथ notification bell भी जरूर आपको press करना ह इसके अलावा domestic fund की अगर हम बात करें, तो domestic fund में भारत के December मैने के CPI inflation के नमबर 12 जनवरी को सामको निकल के आना है, साथी साथ index for industrial production के November मैने के data भी जो है 12 जनवरी को निकल के आना है, तो domestic fund पे ये दोनो data काफी important है, तो overall आप समझ सकते हैं कि सुकुरुबार का दिन भी देके जाते हैं, तो फिर market के अंदर मंडने को major gap up और gap down देखने को मिल सकता है, तो ये data भी आपके radar पे होना चाहिए, चोधी बात करें, तो जो corporate earnings की बात हो रही है, अब Q3 FY24 के corporate earnings का calendar declare हो गया है, 11 जनवरी को IT sector की दो दिगज कंपनी Tata Consultancy Services और Infosys के नमबर, market trading साड़े त number निकल के आएंगे और अमेरिका का inflation का data, तो 11 जनवरी को traders आपको काफी alert रहना है, क्योंकि 12 जनवरी को आपको काफी strong gap up और gap down देखने को मिल सकते, overall IT sector से जो इस बार की Q3 FY24 पे हमारा है मानना है कि number subdued रहेंगे, बहुत strong growth होने की possibility नहीं है, पर हाँ, चुकि market already इसको discount कर के चल रहा है, इसलिए कुछ mid gap और कुछ large gap companies में अगर number खासकर guidance में थोड़ा भी improvement देखने को मिला, तो उस particular stock के अंदर आप एक price recovery देख सकते हैं, पर overall subdued number आने की possibility बन रही है, 12 जनवरी के अगर बात करें, तो SEL Tech और विप्रो के भी number निकल के आना, तो overall 11 और 12 जनवरी क के बाद में आपको पता चल जाएगा कि IT sector अगले, एक quarter में खासकर अगले तीन मेनों में किस तरीके से perform कर सकता है, काफी important numbers रहेंगे, जब ये numbers निकल के आएंगे, तो power of market की team आपको जो है, इसके बारे में भी उस वीडियो में, update analysis आपके सामने रखेगी, किस तरीके से corporate earnings के number, निकल किया, इसके अलावा किसी company specific के भी अगर आप corporate earnings के number के analysis समझना चाहते हैं, तो comment करके आप बता सकते हैं, mail कर सकते, email ID आपको जो हर वीडियो के description पे, और हमारी YouTube चैनल पे about उसके page पे आपको जो है, power of market team की email ID मिल जाएगी, वहां भी आप mail के मात्यम से अपनी positions, या आपको अगर लग रहा है कि किसी particular stock में आपको analysis से update समझना चाहते हैं, कोई बात आपको समझ में नहीं आ रही है, तो आप हमसे लगातार कई viewers लगातार हमसे पूस्ते हैं, पूसिस करते हैं, कि आपको जल्ली जल्ली उसका response ने, ताकि आप satisfied हो सके, इसके अलावा दोस् करें तो 7200 क्रोल के आसपास की selling होई है, overall जो डियाइए का number है, वो काफे strong है, तो यह बताता है कि इस तरह किसी डियाइए ने market को support किया था, वो कुछ profit booking कर रहे हैं, और FII जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताता है कि calendar year settlement के बाद में, जन्रली यह देखा गिया है, कि जन्व चाहिए, हमारा यह मानना है कि जिस तरीके से 11 जन्वरी और 12 जन्वरी के numbers निकल के आएंगे, इसका direct impact जो है IT sector के उपर पड़ सकता है, अगर number में कुछ revival आता है, तो technical chart indicate कर रहे हैं कि आने वाले गुनों में IT sector के अंदर एक strong recovery आ सकती है, जहां तक अगले week के लिए अगर strong sectors की बात करें, तो आपकी radar पे जो है Nifty Reality, Nifty Auto और Nifty PSU Bank के जो इंडेक्स हैं, यह रहना चीज़ों से संबंधित company swing trading के साब से आपकी radar पर हो सकती है, क्योंकि इन sectors का अगर आप daily और weekly chart का technical analysis करेंगे, structure काफी मजबूत लग रहे हैं, और आने वाले दिनों में जो technical indicator है, वो indicate क कर रहे हैं कि momentum continue रह सकता है, वीक सेक्टर की अगर बात करें, तो निफ्टी FMCG, निफ्टी Pharma और Nifty Metal, यह तीन सेक्टर हमारा है मानना है, कि यहाँ पर कुछ profit booking आ सकती है, निफ्टी खासकर Pharma और Nifty Metal के अंदर आपको strong profit booking अगले week में देखने को मिल सकती है, तो यह अगले क्रॉस कर लेता है, तो अगली जो रुकावट है, वो 21850 के आसपास बनेगी, overall हमारा यह सूचना है, कि जब तक यह जो US के inflation के number और TCS Infuses के number निकल के नहीं आ जाते, तब तक हो सकता है, निफ्टी आपको जो 21850 की नीचे मिले, तो यह काफी important resistance का का काम कर सकता है, नीचे क इसकी बात करें, तो 48450 और 4650 के काफी important resistance है, हमारा ऐसा सोचना है, कि 48650 का resistance हो सकता है, गुरुवार सुकुरवार तक क्रॉस ना हो, और नीचे की तरफ सपोर्ट की बात करें, तो 4770 पहला important support है, उसके बाद में 30 मिनिट 15 मिट के चार्ट पे, अगर आप देखेंगे, तो 47 400 के असपास काफी important candles congestion है, तो 47400 काफी important support है, तो मंडे के लिए अगर हम trading range की बात करें, तो 47400 से लेकि 48650 की काफी broad trading important trading range है, इसके दोनों साइड में अगर जिस तरीके के भी जो है breakout होता है, तो फिर आपको एक सांदार rally देखने को मिल सकती है, तो इस तरीके से हमारा निफ वाले आप दिनों में आप देखेंगे कि power of market जैसे जैसे धीरे धीरे infrastructure के अंदर भी काफी improvement करेगा, और आप देखेंगे कि आपको बहुत सारे ऐसे macro, micro economical factor, technical analysis और fundamental analysis के काफी important aspect power of market की team में मिलेंगे, हम अपनी team भी लगातार बढ़ा रहे हैं, कोसिस कर रहे हैं कि अपनी viewers को satisfied कर सकें, जो भी आपकी requirement है, उसके साब से content आपके सामने रख सकें, power of market financial education का market analysis और content creation platform है, अगर आपको हमारे काम पसंद आ रहा है, तो हमारे website को भी लगातार एक्सिस करिए, और हमें अलग-अलग social media पे जो है follow करिए, YouTube चैनल को subscribe करिए, कल पर एक important वीडियो में आपसे लागा तो